नमस्कार, Bharat Homeopathy के यूट्यूब चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूं कि आप अपना GFR कैसे बढ़ा सकते हैं। GFR यानी Glomerular filtration rate. अब आपके मन में सवाल आया होगा कि आखिर ये होता क्या है, तो आपको बता दूं कि GFR आपको बताता है आपकी किडनी कितने अच्छे से आपके ब्लड को फिल्टर कर रही है। GFR test को कुछ डॉक्टर्स eGFR यानी एस्टिमेटेड GFR test कहते हैं, तो कुछ डॉक्टर्स कैलकुलेटेड GFR यानी CGFR test भी कहते हैं। यह टेस्ट आपको बताता है कि एक मिनट में आपकी Glomeruli से कितना ब्लड साफ हो रहा है या कितना ब्लड बाहर निकल रहा है। अब आपके मन में सवाल आया होगा कि ये Glomeruli होता क्या है, तो मैं आपको बता दूं Glomeruli आपकी किडनी में मौजूद सेल्स का ग्रुप होता है जो आपके ब्लड से वेस्ट मटेरियल्स को फिल्टर करता है ताकि आपकी किडनी या आपकी बॉडी के रिक्वायर्ड न्यूट्रिएंट्स जैसे प्रोटीन को कोई डैमेज ना पहुंचे। तो अब बात करते हैं GFR कैसे निकाला जाता है। यह बहुत कम किडनी पेशेंट्स को पता होता है कि यह ब्लड टेस्ट नहीं होता, क्योंकि आपके ब्लड में जितना Creatinine होता है उसको निकाला जाता है। फिर आपकी एज देखी जाती है, फिर छोटा सा कैलकुलेशन किया जाता है। उस कैलकुलेशन में या फिर यूं कहें उस फॉर्मूले में आपकी एज और आपके Creatinine level को डाला जाता है। Then उसके बाद फॉर्मूले से आपका GFR निकल जाता है। बेसिकली GFR एक ऐसा फिल्ट्रेशन रेट है जो हमने आपके Creatinine level से चेक किया। तो इतना तो आप समझ ही गए होंगे कि GFR बढ़ने और कम होने में Creatinine level का बहुत बड़ा रोल होता है। तो आपके मन में अब सवाल आया होगा कि इसका क्या रोल होता है। तो मैं आपको बता दूं, जब आपका Creatinine level कम होगा तो आपका GFR उतना ही ज्यादा होगा, मतलब आपकी किडनी अच्छे से काम कर रही होगी, क्योंकि जब आपका Creatinine ज्यादा होता है तो किडनी के फंक्शंस में प्रॉब्लम आ जाती है। तो इसका साफ-साफ मतलब यही है कि आपकी किडनी सही से फिल्टर नहीं कर पा रही, जिसकी वजह से आपका Creatinine level बढ़ रहा है और आपका GFR level घट रहा है। तो इतना तो साफ हो गया कि GFR बढ़ाने के लिए हमें Creatinine level को कम करना होगा। अब अगर आपके मन में यह सवाल है कि Creatinine क्या है और यह कैसे हमारी बॉडी में बनता है, तो इसके लिए मैंने पहले ही एक वीडियो बना दी है जिसे आप आसानी से डिस्क्रिप्शन में जाकर देख सकते हैं। वहां आपको वीडियो का लिंक आसानी से मिल जाएगा और आप Creatinine level क्या होता है उस बारे में पूरी जानकारी ले सकते हैं। वैसे Creatinine एक वेस्ट मटेरियल होता है जो हमारी बॉडी में बनता है और मसल्स में बनता है। यह एक तरह का प्रोटीन ही होता है। तो चलिए अब जानते हैं GFR को कैसे बढ़ाया जा सकता है। तो सबसे पहले हमें Creatinine की प्रोडक्शन को बॉडी में कम करना होगा। हमें कोशिश करनी होगी कि यह बॉडी में एक्स्ट्रा ना बने। हम इसकी प्रोडक्शन को तो ख़त्म कर नहीं सकते क्योंकि हमारी बॉडी में मसल्स तो रहेंगे ही, और जब मसल्स बॉडी में होंगे तो Creatinine बनेगा ही। इसके लिए हम क्या कर सकते हैं? इसके लिए हम अपने खान-पान में बदलाव ला सकते हैं ताकि एक्सेस अमाउंट में क्रिएटिनिन ना बने। और जब एक्सेस अमाउंट में क्रिएटिनिन नहीं बनेगा, जब एक्स्ट्रा क्रिएटिनिन हमारी बॉडी में बनेगा ही नहीं, तो हमारी किडनी आसानी से क्रिएटिनिन को फिल्टर कर देगी यूरिन के थ्रू। इसके बाद दूसरी चीज हम क्या कर सकते हैं, हमें अपने GFR को बढ़ाने के लिए अपनी किडनी की फंक्शनिंग्स को इंक्रीज करना होगा, क्योंकि किडनी एक ऐसा बॉडी ऑर्गन है जो रीजनरेट तो नहीं होता, लेकिन किडनी अपने फंक्शंस को बढ़ा सकती है। मैं इस बात को आपको एक छोटे से एग्जाम्पल से समझाता हूं। जब कोई व्यक्ति अपनी एक किडनी किसी को डोनेट करता है तो उसके बाद उस व्यक्ति का ना तो Creatinine level बढ़ता है और ना ही उसका GFR level घटता है, क्योंकि आपकी किडनी आपकी बॉडी के अकॉर्डिंग अपने फंक्शंस को बढ़ा देती है। इस सिचुएशन में हमें आपकी किडनी की यही क्वालिटी इंप्रूव करनी होती है। बेसिकली हम क्या करते हैं, हमसे मेरा मतलब है Bharat Homeopathy. हम अपने पेशेंट्स के किडनी के फंक्शंस को बढ़ाने की कोशिश करते हैं। लाइक किसी का Creatinine level 5 मिलीग्राम पर डेसीलीटर तक पहुंच चुका है या उससे ज़्यादा है, तो इसका मतलब साफ है कि उस व्यक्ति की किडनी लगभग 70% तक काम नहीं कर रही। लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि वह रिकवर नहीं हो सकती। आपकी किडनी रिकवर हो सकती है, पूरी तरह नहीं, लेकिन आपकी किडनी के कुछ हिस्से रिकवर हो सकते हैं जो काम नहीं कर रहे, लेकिन वह अभी जिंदा है। वहीं आपकी किडनी के कुछ हिस्से मर भी चुके होते हैं, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं, क्योंकि आपकी किडनी अपनी फंक्शनिंग्स को बढ़ा सकती है। तीसरा है, आप अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल में लाएं, उसको रिड्यूस करें, क्योंकि जब आपका ब्लड प्रेशर तेज होता है और जब वो आपकी किडनी से फिल्टर होने के लिए जाता है तो वो एकदम आपकी किडनी के कुछ बॉडी पार्ट्स को हिट करता है, जिसकी वजह से जहां वो हिट कर रहा होता है वो सेल्स कठोर बन जाते हैं और ये कठोर सेल्स आपकी किडनी को ख़राब करने की ओर ले जाते हैं। और जब आपकी किडनी में खराबी शुरू हो जाती है तो आपकी किडनी फंक्शनिंग्स में बहुत ज़्यादा गिरावट देखने को मिलती है। तो इसलिए आप अपने ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करें, उसको रिड्यूस करें, तो ये आप अपने खान पान में चेंजेस लाकर इंप्रूव कर सकते हैं। चौथा है, आपको अपना ब्लड शुगर लेवल नॉर्मल रखना होगा या कम करना होगा, क्योंकि जब आपका ब्लड शुगर लेवल हाई होता है तो इस वजह से आपकी आर्टरीज, वेन्स और किडनी काफ़ी डैमेज हो जाती हैं। लेकिन अगर आपको अपना Glomerular filtration rate बढ़ाना है या अच्छा करना है तो आपको अपने शुगर लेवल का खासा ध्यान रखना होगा। इसके लिए आप अपनी डाइट में कुछ चेंजेस कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा मीठा खाते हैं तो आप उसको कोशिश करें अवॉइड करें। फिफ्थ है neutralize acid level in your body, मतलब जब आपकी बॉडी में ज़्यादा अमाउंट में एसिड प्रोड्यूस होने लगता है तो इस कंडीशन को मेटाबॉलिक एसिडोसिस कहते हैं। हमें इसे रोकना होगा। अब हम इस एसिड को एकदम से बॉडी से बाहर तो निकाल नहीं सकते, तो अब हम क्या कर सकते हैं, हम अपनी बॉडी के अंदर बने एसिड को न्यूट्रलाइज कर सकते हैं। इसके लिए आप सोडियम बाइकार्बोनेट की हेल्प से अपनी बॉडी के अंदर जो एसिड बना है, जो इकट्ठा हो रहा है, उसे न्यूट्रलाइज कर सकते हैं और अपनी किडनी को स्वस्थ करने की ओर एक कदम बढ़ा सकते हैं, आप अपना GFR improve कर सकते हैं। तो ये थे वो कुछ पॉइंट्स जिसकी मदद से आप अपने GFR level को बढ़ा सकते हैं। लेकिन इसके साथ ही अगर आप अपने GFR को बढ़ाना चाहते हैं और अच्छे से बढ़ाना चाहते हैं, स्पीडली रिकवरी देखना चाहते हैं, तो आपको एक अच्छे डॉक्टर की ज़रूरत होगी, एक अच्छे ट्रीटमेंट की ज़रूरत होगी। उसके लिए आप Bharat Homeopathy आ सकते हैं, क्योंकि Bharat Homeopathy में आपके मानसिक और शारीरिक विकास दोनों का ध्यान रखा जाता है। अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो या कोई क्वेरी हो या आप कोई सुझाव देना चाहते हो तो आप नीचे दिए गए नंबर्स पर कॉल भी कर सकते हैं और हमारे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर कर अपने सवाल या सजेशन हमें दे सकते हैं। Thank you for watching.